अलाम आलेकुम गाइस इस फरहाना सूरवाला दहुर माज स्कीन वाइटनीं क्रीप सो गाइस देखिए मैंने मेरे अपने खुद के पैर की ग्रोथ बहुत फुल की थी आप लोग देख सकते हो मेरे स्कीन टानिंग भी हो चुका है और फुल ग्रोथ भी है आज मैं इंशालला चॉकलेट वैक्स पाउडर कर रही हूँ मेरे पैरो की मैं आप लोगों पर ये स्टेप बाई स्टेप बताऊंगी के हाव तो यूज एन उसका रेजल्ट ठीक है पाउजर फाइफ लेवर अविलेबल लाइक ओरें चॉकलेट रोस संडल वूट और कॉफी इंग्रेटिंट प्रस्टिंट डामेल आपई राइस रोड ओ मैं पैनले सन एज टो यूज जो राइस नो एंग肉 लाइजर पकेट विलेवर यूनिसूक्स पूट प्रचास रिमोड जेवरी पर आप्ला रिंट पैस्ट दो रोसे पिंगर ओर है पेक्डिट स्टेट पाईट इस पाउज पस स्मूथ पेस्ट अनली यूज ब्रश ओके एन अप्लाइ थिक लेर और जो तक पूरा पाउजर कंप्लीटली मलतानी में पर सूप नहीं जाता है तो से आपको रिमॉव नहीं करना चीके एन एड रोस वोटर सी स्किन माइटनी क्रीम अप्लाइ वेक्स पाउजर फ्लेवर शॉकलीड सी गाइस मिसमिल्ला एन सी रिजल्ट कि क्या रिजल्ट आता है आप लोगों कि यह मैं खुद से मेरे पैर पे करके बता रहे हूं माशलला कि देखिए इसका रिजल्ट कितना प्यारा है यह कंप्लीटली शुक चुका है ठीक है यह थोड़ा बद सुकने का बाकी है इस तरीके से पैक का कलर होना शाहिए जम वैक्सिंग पाउजर यूज़ करते है ठीक है यह कंप्लीटली शुक चुका है सबसे पहले मैं ने लिया ता बिफोर अब मैं बताँगी मेरे आफ्टर का लेग ठीक है यह देखिए एक भी बार हाथों में नहीं लग रहे माश्यलास यह देखिए यह देखिए कितना प्यारा स्कीन हो चुका है यह अगर मैं हॉट वैक्स करती तो यह जकम और उपर निकल के आते बट यह वैक्स बिल्कुल मुझे हाम ने किया ना मेरी स्कीन को ड देख सकते हो आप लोग मेरे दोनों पैर में डिफरेंट इसका पूरा टैनिंग रिमूव हो चुका है इसका टैनिंग बिल्कुल रिमूव नहीं हुआ है यह ग्रोथ आक्चुली मैंने इसलिए बढ़ाया है बिकॉस मुझे बैक्स पाउजर का देखना था कि उसका रिजल